पहली बार shahrukh khan ने अपने बेटे aryan khan की गिरफ्तारी पर तोड़ी चुप्पी। बॉलीवुड के सुपरस्टार shahrukh khan ने 2023 में बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया था। shahrukh khan की साल 2023 में एक के बाद एक तीन फिल्में हिट हुई। इन तीनों ही फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया। 2023 में shahrukh khan पठान, जवान और डंकी जैसी फिल्मों के साथ लोगों के बीच में आए थे। इन तीनों फिल्मों से सफल होने के बाद किंग खान काफी ज्यादा सुर्खियों में हैं। लेकिन एक समय ऐसा भी था जब माना जा रहा था कि shahrukh khan का दौर खत्म हो गया। इसी बीच shahrukh khan ने अपने मुश्किल दिनों को लेकर काफी कुछ बोला है, जिसे aryan khan की गिरफ्तारी से भी जोड़कर देखा जा रहा है। shahrukh khan को 2023 से पहले एक हिट फिल्म की तलाश थी, जिसके लिए किंग खान को काफी समय तक वेट करना पड़ा था। इन्हीं मुश्किल दिनों में shahrukh khan के बेटे aryan khan की भी गिरफ्तारी हो गई थी। इन सबको लेकर अब किंग खान ने अपना रिएक्शन दिया है। अभी हाल ही में shahrukh khan ने एक अवार्ड फंक्शन अटेंड किया, जहां पे उन्हें Indian of the year award से नवाजा गया। इस अवार्ड को लेने के बाद किंग खान ने अपने मुश्किल दिनों को याद किया। उन्होंने कहा कि पिछले 4-5 साल काफी परेशानी भरे रहे। मेरी एक के बाद एक फिल्में फ्लॉप जा रही थी। इसके अलावा मेरी पर्सनल लाइफ में काफी दिक्कतें आई। इन सब ने मुझे और भी स्ट्रांग बना दिया और लाइफ ने एक बहुत बड़ा लेसन दिया। मैं शांत रहा और बहुत ज्यादा हार्ड वर्क किया। shahrukh khan के इस बयान को उनके बेटे aryan khan की गिरफ्तारी से जोड़कर भी देखा जा रहा है। आपको बता दें कि aryan khan की ड्रग्स केस में गिरफ्तारी हुई थी। इसके चलते aryan khan को जेल में भी रहना पड़ा था। इस दौर में किंग खान काफी परेशान हो गए थे।